एंड ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़ादा जरूरी है जो यूट्यूब के उपर सेकीन एंड कार ढूंड रहे हैं बहुत सारे कॉंटेंट क्रियेटर्स जो की बेसिकली छपरी है और कॉंटेंट क्रियेटर के नाम पे धब्बा हैं उन्होंने बहुत कच्रा फैला रखा है वो किसी भी दुकान पे चले जाते हैं और किसी भी गाड़ी को हाथ लगा के बोलते हैं कि इस इस अ परफेक्ट कार बाज की नजर चाहिए जब आप गाड़ी खरीद रहे हो तो डीलर लोग जो गाड़िया मारकेट में बेच रहे हैं वो फ्री में नहीं बेच रहे हैं वो समाच सेभा नहीं कर रहे हैं उन्होंने कमाना है हलो एवरिवन एं स्वागत है आपका हमारे यूस्ट कार सीरीज के तीसरे एपिसोड के अंदर जहां मैं आपसे बात करूंगा प्री लवड प्री और्ट सेकिंड एंड कार से हमारी के एकस्पेक्टेशन होनी चाहिए महाभारत का यूद कुरुक शेत्र में हजारों साल पहले लड़ा गया था और कहा जाता है कि वहां की जमीन आज भी लाल है अगर हजारों साल पहले हुए युद का प्रभाव अभी तक देखने को मिलता है तो जो गाड़ी जिसको कल तक कोई और चला रहा था उसके ओपर भी तो कुछ न कुछ असर हमें दिखाई देगा कुछ निशान, कुछ उस गाड़ी की आदते, कुछ उस गाड़ी की चाल प्रभावित जरूर हुई होगी और हम आज इस वीडियो में जानेंगे कि किन चीज़ों को हमने एकसेप्ट करना है किन चीज़ों को हमने रिजक्ट करना है में रणार अगरे किन प्रिसिंग आप लोग देखने स्पेर वील एंड लेट्स बिगेंगे कार्ज मशीनरी होती है और मशीनरी खर्चा मांगती है चाहे वो हो बेसिंग मेंटेनस हो चाहे वो हो रुला देने वाला खर्चा तो अगर हम इस खर्चे के धेर में से खजूर निकाल के खाना चाते है न तो हमें कुछ चीज़ों का ध्यान लखना पड़ेगा उचा उचा कार का प्राइस अनौन्स किया जाता है ताकि लोग एकसाइटेड हो एकसाइटमेंट में उस बंदे को कॉल करें और ऐसी कवार गाड़ी अपने घर में उठाके ले आए इस चैनल पे उपर आपको कार के एक एक घंटे के वीडियो इसलिए मिलते हैं ताकि आप समझ सको कि उस कार की चाल रियल लाइफ में कैसी है और आप समझ सको कि वो गाड़ी आपके लिए है या नहीं है तो इस वीडियो को भी आपने अंतर तक देखना है सबसे पहले अगर मैं एक्स्टीर की बात करूँ तो जो छोटे मोटे स्क्रैचिस या देंट्स होते हैं वो बहुत ही आम चीज है कॉमन सी चीज है इसकी वज़ासे हमने किसी गाड़ी को रिजक्त नहीं करना है अगर करता है वह मैंटल को खतम कर देता है तो रश्ट एक बहुत बहुत डेंजर वाली चीज है अगर आपको गाड़ी में रश्ट दिख जाता है पहली बार तो ऊससे थोड़ा सा दूर ही दो कोशिश को आप उस गाड़ी को ना खरी दो लेकिन अगर आपको फिर भी वह गाडी it is okay वो रिपेर हो सकता है दूसरे रहा जाता है पैनल गैप यूजरी पैनल गैप सिर्फ टाटा की गाड़ियों में होते हैं फैक्टरी से लेकिन अगर किसी और गाड़ी के अंदरा पैनल के आप देख रहे हो तो आप हिसाब लगा लो कि शायद वो पैनल बाद में फिट किय जा गया है चाहे सर्विस सेंटर में चाहे कहीं बाहर क्योंकि जो पैनल फेक्टरी फिट करती है वहां पर आपको ज्यादा गैस नहीं मिलते रही बाद टाटा मोर्टर्स की थोड़ा बहुत महींदरा में भी ऐसा होता है इनकी फेक्टरी से ही पैनल गया पाता है तो टाट यह मोटे होता है ना वियरेंटियर के निशान जैसे स्टेरिंग थोड़ा सा लबब घिस गया है थोड़ा बटन के उपर अगर टेक्ट दिखना कम हो रहा है तो यह कॉमन सी चीजे हैं जो उम्र के साथ हो जाती है एक चीज ज़रूर ध्यान लखनी आपने के ऐसा ना हो कि बटन घिस रखे हैं स्टेरिंग घिस रखे है और बंदा अपको बोल रहा है गाड़ी तो मेरी थोड़ी ही चली है बीस हजार किलो मेटर बीस हजार में कुछ नहीं होता यह डैमेज जो होता है ना चोटा मोटा वेरेंटियर वाला घिसने वाला खासकर यह लाख डेड़ ल गाड़ी में अगर आपको किसी तरह की स्मेल बगर आ रही है या आपको कोई चीज जादा ही प्रॉब्लेमाटिक लगरी है ना तो हो सकता है कि उस गाड़ी का जादा अच्छी दीखे से ध्यान नहीं रखा गया और आने वाले समय में वह आपको थोड़ी दिक्कत दे सकती है अगर आप उस पार्ट को कंप्लीटी रिप्लेस कराना चाहो तो तो यह एक इस्यू निकल सकता है इसके बाद अगर मैं इंजन की बात करो तो यहां पे सबसे ज्यादा ध्यान देना है गाड़ी जो मर्जी हो चाहे हो फोक्सवागन चाहे हो टयोटा तो कि देखो में जो थ्यान लखना है किसी तरह का लीक वगर आपको ना दिखे ठीक हर एक वायर आप ध्यान से देखो एक्ष्टा वायर वहां पर जादा ना हो राइट इन चीजों को समझना बहुत जादा जरूरी है और इस अगले वीडियो के अंदर मैं आपको यह सारे ही पॉइंट्स ना पर डिटेल में बताऊंगा फिलहाल मैं आपको सिर्फ यह बताना चाहरा हूं इस वीडियो के माध्यम से कि खर्चा और खजूर हमारे सामने ही है हमने इसको अपने आप से जज़ करना है अपने आप से पिक करना है गाड़ी को चला के देखो अगर आपको लगता है कि बतारों कि गट फिलिंग का मतलब एक्सपर्टीज नहीं होता जश्ट एक फिलिंग होती है अर्मं से ठीक है किसी चीज को कई बार हमें देखके फीलिंग आती कई बहुत साल इंदी का चलाने के बाद भी है यह गाड़ी ठीक है चाहरे टाटा वाले वेकार हो इसलिए मैंन 첫y कोकिद दिनजा है चीजों को काउट करना हैं जब हमने गाड़ी को देखना है नुर्व जिना करना है चाहिए ऐसे एक फोन में यहाटन चाहे किसी समझदार दोस्त को समझदार इन दे सेंस जिसको इस प्लाइन का एक्स्पीरियंस हो उसको यह इशू साथ के साथ लिख के भेजते रहो अगर आप भेजते रहोगे तो उसके पास एक लिष्ट बनती जाएगी जो फटा-फट इस चीज का एसाफ से अंदाजा रेट केलेकुलेट कर लेगा और चांसिज है कि suspension का भी काम खराब होगा अधर्वाइस वो गाड़ी बहुत ही अजीव तीके से चलाई गई है यानि हो सकता है rough usage में रही हो कि कभी कोई टार फट रहा है को सकता है उस गाड़ी का लाइनमेंट खराब हो तभी गाड़ी के अलगलग टार के अलगलग वीर हो सकते है कि कवर लोग गाड़ी और अजए करा देता है और देखना को देखना भूल जाते हैं तीक है मैंने बहाथ बाड देखा है कि कुछ लोग यह वह करता है गारी को ना चार पांव साल लगती है और फटखेंज गरती है पांच-छे सालों के अंधर ऒगती है सी आग्व आपने मामा से जादा वरोसा कर सको तो यह सबसे अच्छी बात है सवधानी हटी दुरघटना घटी और खटी तो इन तो आपने हमेशा ध्यान रखना है अगर कोई छोटा मोटा खर्चा है तो वह अच्छा किया था हॉन्दा सीविग मेरे सरकल में बहुत क्लोस प्रेंड की बात कर रहा हूँ है हउंडा सीविक हमने लिख थी अधे लेको जो गाडी ढ 그래도 कर दि सुझागे तो हसुआ उस एक्षर है और वहाँ झसे और कर दे को देखने हैं हो यह जो को आदी बेच रहना वही उस गाड़ी का ओनर हो, ये गाड़ी मेरे चाचा की है, मेरे मामा की है, फूफा की है, तो इन चुछों का बहुत बारीकी से आपने ध्यान रखना है, अगर आप कोई गाड़ी देखने जा रहे हो जो आपको बहुत धादा पसंद है, जैसे मिलको सिविक, अ नहीं लेके जाना आपने जब इंसान जेब में पैसा लेके जाता है ना तो वो गाड़ी के लिए कई बार टोकन मनी मौके पर दे आता है और टोकन मनी वापिस नहीं होती है आप लड़ोगे बिना बाद कर स्ट्रेस में जाओगे डोंट डू दिस गो चेक दकार कार को और आम आपने खरीद ली तो देरार मोर दन 50% chances कि वो गाड़ी आपकी कबार निकलने वाली है बहुत कम chances होते हैं कि वो गाड़ी आपके अच्छी निकले और अगर वो गाड़ी अच्छी निकलती है तो देरार chances कि आप उसका extra ही पैसा दे कर आयो राइट डीलर लोग जो गाड़ दो लाख उपे की खरीदी है इसलिए मैं कहता हूं और अगर उनर उसको दो लाख में बेच रहा है और आपको अगर ओनर दो लाख 20,000 में देता है वो गाड़ी तो ओनर को भी बैनिफिट है और आपको भी बैनिफिट है यहां पर दोनों के लिए विन-विन सिच्वेशन ह अगरा से मैं गाड़ी मना नहीं करता कि ना देखें देखें कोई प्रॉब्लम नहीं है डीलर आपको धंके भी मिलेंगे और कई बर आपको अच्छा प्रड़क्ट मिल सकता है बट आपको गाड़ी देखनी आने चीए डाट इस दा मोस्ट इंपोर्टन थिंग तो डेड़ बनाया था वह आपको आगे जाखे काम आएगा तो आने वाले वीडियो के अंदर जो से अगला वीडियो होगा मैं आपको टिप्स बताऊंगा फाइनल एक प्रॉपर लिष्ट कि आपने किन चीजों का ध्यान लगना है कंप्लीटली और अगर आप उन टिप्स को लेकर जा ठीक है सिर्फ ओनर जानता है लेकिन जो मिजॉरिटी गलतियां लोग करते हैं वो आपको मैं आने वाले वीडियो के अंदर बताऊंगा एंड अगर आप उस लिष्ट को फॉलो करोगे तो आपको मेरे को लगता है कि आपको गलत गाड़ी कोई डिलर या कोई ओनर नहीं बे कर दो